Welcome to our channel Tech Mechanical and Electrical. Punjab Alkalies and Chemical Limited का तरफ से एक नया Recruitment निकल के आया है आईटीआई वालों के लिए, डिप्लोमा वालों के लिए और डिग्री वालों के लिए, जैसे बीटेक और बीई वालों के लिए वैकेंसी निकल के आया है। जो भी स्टूडेंट आज मेरा चैनल में नया है वो सभी स्टूडेंट चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। आने वाला हर टेक्निकल जॉब का आप लोग को सबसे पहले अपडेट मिल जाएगा। तो आप देख सकते हैं Punjab Alkalies and Chemical Limited का मैं ऑफिशियल वेबसाइट पर हूँ। तो सबसे पहले आप लोगों को करियर ऑप्शन पे जाना पड़ेगा। करियर ऑप्शन पे जाने के बाद आप देख सकते हैं इधर एक ही Recruitment निकल के आया है जिसका अप्लाई करने का लास्ट डेट है चौदह अप्रैल। ठीक है, तो ये जो नोटिफिकेशन है नोटिफिकेशन को डाउनलोड करके मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। आप देख सकते हैं नोटिफिकेशन डाउनलोड हो गया है। Punjab Alkalies and Chemical Limited का तरफ से नोटिफिकेशन पब्लिश होके आया है। तो इसका वेबसाइट क्या है, W W W dot Punjab alkalis dot com. Punjab Alkalies and Chemical Limited एक पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइज है, तो बहुत ही अच्छा नौकरी है। तो इसमें टोटल सात पोस्ट के लिए वैकेंसी निकल के आया है। तो कौन सा कौन सा पोस्ट है और इसका क्वालिफिकेशन क्या होगा तो आप देख सकते हैं। और आप लोग वीडियो को पूरा देखना, मैं आप लोग को बता दूंगा कैसे इसका फॉर्म को फिलअप करना पड़ेगा और कैसे इसका फॉर्म को अप्लाई भी करना पड़ेगा। ये ऑफलाइन फॉर्म होगा और इसका फॉर्मेट कहाँ पे मिलेगा ये भी आप लोग को मैं बता दूंगा। ओके, आप देख सकते हैं technical expert at senior position for power plant जो पहला पोस्ट है, तो बीई या बीटेक होना चाहिए मैकेनिकल या इलेक्ट्रिकल ब्रांच से, और, और 25 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए execution operation maintenance of coal based thermal power plant से आप लोगों का 25 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। इसका बाद सेकंड जो पोस्ट है मैनेजर एडमिनिस्ट्रेशन फॉर नया नंगल, तो इसके लिए रिटायर्ड आर्मी ऑफिसर होना पड़ेगा having legal background. Okay, third जो पोस्ट है असिस्टेंट इंजीनियर केमिकल या मैकेनिकल ब्रांच से होना चाहिए, तो बीई या बीटेक होना पड़ेगा केमिकल या मैकेनिकल ब्रांच से, और 10 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए प्रोजेक्ट एंड ऑपरेशन से। ओके, ट्रेनिंग इंजीनियर केमिकल के लिए कोई भी एक्सपीरियंस का ज़रूरत नहीं है, बीई या बीटेक होना चाहिए केमिकल ब्रांच से। इसके बाद ट्रेनिंग क्लर्क जो है तो बीकॉम होना चाहिए और चार से पाँच साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। इसके बाद ट्रेनिंग प्लांट ऑपरेटर के लिए आप लोगों को बीएससी होना पड़ेगा या डिप्लोमा इन केमिकल इंजीनियरिंग होना पड़ेगा। इसके बाद ट्रेनिंग फिटर, तो ये आईटीआई वालों के लिए पोस्ट है, तो फिटर वालों के लिए कितना पोस्ट है या जो भी पोस्ट दिया है इधर कितना पोस्ट है इधर मेंशन नहीं किया है, तो फिटर वालों के लिए जस्ट आप लोगों का आईटीआई सर्टिफिकेट होना पड़ेगा फिटर ट्रेड से, कोई भी एक्सपीरियंस का ज़रूरत नहीं है। ठीक है, तो इंटरेस्टेड कैंडिडेट आप लोग फॉर्म फिलअप कर सकते हैं पंद्रह दिन का अंदर date of publication of notice, मतलब जब नोटिफिकेशन पब्लिश हुआ है तो उससे पंद्रह दिन का अंदर आप लोग को फॉर्म को फिलअप करना पड़ेगा। तो इस फॉर्म फिलअप करने का लास्ट डेट है चौदह अप्रैल, तो इसका अंदर आप लोग को फॉर्म को फिलअप करना पड़ेगा। तो इसका फॉर्मेट कहाँ से मिल जाएगा मैं आप लोग को दिखा देता हूँ। ये जो फॉर्मेट मैं आप लोग को प्रोवाइड करूँगा यही सेम टू सेम फॉर्मेट आप लोग को प्रिंट आउट करके फिलअप करके भेजना पड़ेगा। कौन सा एड्रेस में भेजना पड़ेगा ये भी मैं आप लोग को दिखा दूंगा।
ऑफलाइन एप्लीकेशन फॉर्म का फॉर्मेट मैं वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो आप लोग वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके फॉर्मेट को डाउनलोड कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं ये ऑफलाइन एप्लीकेशन फॉर्म का फॉर्मेट है। सबसे पहले डेटेड लिखना पड़ेगा, तो डेटेड जो भी डेट में आप लोग अप्लाई कर रहे हैं। इसके बाद पोस्ट अप्लाइड फॉर, कौन सा पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहा है, अगर आप लोग फीटर पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं ट्रेनिंग फीटर आप लोग को लिखना पड़ेगा। ओके, इसके बाद एप्लीकेंट का नेम, फादर या वाइफ का नेम लिखना पड़ेगा, कंप्लीट एड्रेस लिखना पड़ेगा, इसके बाद कॉन्टैक्ट नंबर और ईमेल आईडी लिखना पड़ेगा, इसके बाद डेट ऑफ बर्थ लिखना पड़ेगा और इधर आप लोग को राइट साइड में अपना पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ को पेस्ट कर देना पड़ेगा। ओके, इसके बाद एजुकेशन क्वालिफिकेशन डिटेल्स आप लोग को डालना पड़ेगा, जो भी क्वालिफिकेशन है आप लोगों का वो डालना पड़ेगा। इसके बाद एक्सपीरियंस डिटेल्स आप लोग डाल सकते हैं, तो टोटल कितना साल का एक्सपीरियंस है ये भी इधर आप लोग लिख सकते हैं। इसके बाद जो भी ऑर्गेनाइजेशन से आप लोग काम किए हैं तो सब कुछ आप लोग दे सकते हैं। ओके, इसके बाद सिग्नेचर ऑफ द कैंडिडेट का जगह सिग्नेचर कर देना है और एप्लीकेशन को कौन सा एड्रेस में भेजना पड़ेगा आप देख सकते हैं A G M M K T G and H R Punjab Alkalies and Chemical Limited S C O one twenty five hyphen one twenty seven sector seventeen B Chandigarh one six zero zero one seven. तो इस एड्रेस में आप लोगों को ऑफलाइन एप्लीकेशन फॉर्म को भेजना पड़ेगा चौदह तारीख के अंदर। ओके, और इसका साथ आप लोग को क्या क्या भेजना पड़ेगा, जो भी क्वालिफिकेशन सर्टिफिकेट का डिटेल्स आप लोग फॉर्म में डालेंगे सभी सर्टिफिकेट आप लोग को, और एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट अगर आप लोग का है तो आप लोगों को फोटोकॉपी करके सेल्फ अटेस्टेड करके आप लोग को भेजना पड़ेगा एप्लीकेशन फॉर्म का साथ। तो जो भी क्वालिफिकेशन या एक्सपीरियंस का डिटेल्स आप लोग डालेंगे तो उसका फोटोकॉपी आप लोग को जरूर भेजना पड़ेगा। तो ये था एक इंपॉर्टेंट Recruitment आप सभी के लिए। वीडियो अगर आप सभी को हेल्पफुल हुआ है तो आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। आने वाला हर टेक्निकल जॉब को आप लोग को सबसे पहले अपडेट मिल जाएगा। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Tata bye bye.